आजकल आपको जोड़ तोड़ का मास्टरमाइंड कहा जा रहा है। मतलब भारत जोड़ो, मैं सवाल पूछ रही हूँ ना आपसे, अगर गलत होगा तो आप इनकार कर दीजिएगा।
कौन बोला? हाँ।
उधर राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं और आप कांग्रेस तोड़ो अभियान चला रहे हैं। बताया जा रहा है असम में बैठे बैठे आप गोवा में विधायकों को तोड़ देते हैं। आपके दिगंबर कामत, माइकल लोबो से बहुत दोस्ती है, विधायकों को तोड़ दिया।
मेरा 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 कोई ऐसा जानकारी नहीं है। आ, हम तो Assam में रहता हूँ, हमारा अपना काम करता हूँ।
अरे सर क्या बात कर रहे हैं, वहां पर गोवा यूनिट को पता नहीं था कि आपने असम से बैठकर तोड़ दिया है आठ विधायकों को। ये जोड़ तोड़ सीखा कहां आपने, ये बता दीजिए।
नहीं नहीं, कोई कोई
bjp में सीखा या कांग्रेस पार्टी में सीख, सीख लिया था?
देखिए, कोई भारत में कोई जोड़ तो नहीं होता है। जब कोई जोड़ना चाहते हैं तो अपने आप आते हैं। कोई आप किसी विधायक को अगर आप तोड़ ही सकता है, वो विधायक उस किस काम के लिए?
तो मैं सही कह रही हूँ, माइकल लोबो ने आपके एक करीबी विधायक को संपर्क किया कि मैं bjp में आना चाहता हूँ, उस विधायक ने आपको कहा, फिर आपने शीर्ष नेतृत्व से बात की, खुद ही आए थे लेकिन आपने बात कराई।
नहीं, वो मेरा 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 मे, मेरा मैं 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 यही बोलता हूँ कि मैं मेरा यही बोलना है कि कोई विधायक को जब अपने बारे में कोई निर्णय लेना है तो खुद निर्णय लेता है। उनका साथ कौन था, क्या था, ये खाली अपना एक खबर के लिए है। But till I decide to go, और मेरा मन में है कहीं जाने का, और जो जहां जाना है दे टेक हिम, तो बा, बाकी बीच वाला बात का क्या वैल्यू है?
ऐसा क्यों होता है हेमंत दा कि जहां कोई सरकार में उठापटक चल रही होती है वो पता चलता है कि ये तो करवा रहे कौन, तो हिमंत बिस्वा सरमा।
नहीं नहीं, वो कांग्रेस का जो मेरा दोस्त लोग है, हर काम में कहीं ना कहीं मुझको दिखाई देता है। ये तो एक दोस्ती के लिए होता है। They wants to give me all the credit for all the good things so that I can.
Shiv Sena में कौन से दोस्त थे जो गुवाहाटी में आकर रुके थे सब?
नहीं नहीं, कांग्रेस वाला लोग ज्यादा क्रेडिट मुझको दे देता है। थोड़ा मेरे लिए थोड़ा प्यार मोहब्बत है कि मेरा करियर थोड़ा और अच्छा हो bjp के लिए, bjp में, इसलिए वो लोग ऐसा कुछ बोलता है मेरा बारे में।
Amit Shah of north east कहा जाता है आपको।
हाँ तो देखिए, ये कोई इतना ही बोलिए कि मेरा नाम हिमंता बिस्वा सरमा है, छोटा स्टेट का सीएम हूँ, अपना काम करना है।
आप ऐसा काम करते हैं कि जोड़ तोड़ करते करते सारे जरिए आप ही होते हैं, चाहे वो शिवसेना हो, कांग्रेस हो।
ये कोई शिवसेना जैसा पार्टी को मेरा जैसा व्यक्ति कोई तोड़ सकता है क्या? गुवाहाटी में आया, they stayed in Guwahati, इसलिए थोड़ा मेरा नाम का पब्लिसिटी हुआ। इत काम है, फोकट में जो पब्लिसिटी होता है वैसा ही हुआ।
तो बदरुद्दीन अजमल क्यों आपके नाम की करते हैं?
होटल का बिल भी आप ही ने पे किया फिर?
अरे आपको लगता है कि महाराष्ट्र, आपको लगता है कि लोग हिट होटल का बिल हमसे एक्सपेक्ट करेगा?
मैं तो पूछ रही हूँ।
Assam का Maharashtra has the highest GDP in the country.
Assam is in the seventeenth.
नहीं तो हॉस्पिटैलिटी भी तो एक चीज होती है ना, मेजबानी।
उल्टा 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 वो हम लोग को रिलीफ फंड में पचास लाख रुपया दे के आया। फिर Assam का होटल में रहा दस दिन, पूरा अच्छा खासा ट्वेंटी परसेंट जीएसटी भी हमारा खाते में जमा हुआ है। मैं तो चाहता हूं ऐसा मेहमान महीना में आए एक बार,
हर राज्य से।
हम्म, आपके मंत्री सब जा जा के मिल रहे थे विधायकों से।
जरूर मिलना चाहिए।
एक सेकंड रुकिए, देखिए आज आप बहुत एक एक लाइन के सवाल दे रहे हैं, एक एक लाइन के जवाब से नहीं चलेगा। ये इन्वेस्टिगेशन है और इसमें आपसे कॉन्टेक्स्ट में पूछ रहे हैं।
आप पूछिए। जब
सबसे पहले गोवा, महाराष्ट्र, झारखंड, जहां जहां पर इनके विधायक टूट रहे हैं, आप उनको अपने स्टेट में बुलाते हैं, स्वागत करते हैं। गोवा में भी आप ही की बात खुलकर आई है, लोकल यूनिट को पता नहीं था। क्या आप bjp के लिए जोड़ तोड़ नहीं कर रहे हैं?
जब कांग्रेस का कोई लोग bjp में आना चाहते हैं तब थोड़ा हम लोग जो पहले ही bjp में आ चुका हूं, हम लोग से पूछ-पाछ करते हैं, दादा अगर पार्टी में जाऊंगा तो हमको इज्जत मिलेगा कि नहीं मिलेगा, bjp कैसा है, यही बात को बड़ा बना देता है।
माइकल लोबो आपसे मिल, बात की थी, आपके दोस्त है वो
नहीं देखिए, माइकल लोबो को मैं माइकल लोबो को मैं जानते भी नहीं हूं, मैं कांग्रेस में भी था तो देखिए Digambar Kamat is a respected person, I know him, और मेरा साथ उनका संपर्क होता है, he is in touch with me.
दिगंबर कामत।
But आप लोग मन में ये एकदम निकाल दीजिए कि दिगंबर कामत जैसा व्यक्ति मेरा बाद में bjp में आएगा।
अच्छा, उनके दिल में था, आपने बस रास्ता दिखा दिया।
बस मुझको कभी पूछ, पूछता है लोग, जैसे देश भर में कर का जो कांग्रेस लोग पार्टी में आते हैं bjp, मुझको एक बार जरूर फोन करके पूछता है या मुझको मिलता है, भाई हम bjp में जाऊंगा तो कैसा लगेगा, तो हम यही बोलता हूं कि देखो मुझको देखो, bjp में आपको सम्मान मिलेगा और काम करने से आपको आपका आकाश ही आपका सीमा है, आप आगे भी जा सकता है।
पर हिमंता जी
इसलिए लोगों का मन में एक है कि आप अगर आरएसएस बैकग्राउंड नहीं है, आप bjp में ग्रोथ नहीं मिलेगा, तो उसका कारण लोग
अरे आप लोग तो खूब फलते फूलते हैं,
ये तो
आप तो।
नहीं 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 लोगों में इसीलिए मुझसे थोड़ा फैक्ट चेकिंग करता है लोग, पूछता है कि भाई हम क्या होगा,
सिंधिया जी हो, ये हो। अच्छा, राहुल गांधी को लेकर आप हमेशा हमलावर रहते हैं। राहुल गांधी को लेकर ही मेरा अगला सवाल है आपसे।
बोलिए।
आपने क्या कहा था वो बिस्किट खिलाने वाली बात? अब गुलाम नबी आजाद बाहर निकले हैं, गुलाम नबी आजाद भी यही कह रहे हैं। एक सेकेंड, उन्होंने कहा है कि उनके सेक्रेटरीज और उनके सिक्योरिटी गार्ड फैसले लेते हैं राहुल गांधी के।
हाँ, वो, वो है। बात ऐसा होता है कि राहुल गांधी का साथ आप जो बात करेगा, वो बात करने का बाद आपका मन में कभी नहीं रहेगा कि आपको कांग्रेस में रहना चाहिए।
क्यों?
ऐसा ही है, बात करते करते वहां चला जाएगा, वहां चला जाएगा, फिर हाफ एन आवर गायब हो जाएगा, फिर वो आके पहुंचेगा।
मतलब कुत्ते कुत्ते वाली बात सही थी या फिर एक analogy थी जो आपने sir?
Hundred percent no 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 no, एकदम रियल है। जैसा हम लोग यहाँ बैठ रहा हूँ, यहाँ प्लेट था, इस जगह में तरुण गोगोई था, यहाँ में अंजन दत्त हमारा उस समय का अध्यक्ष था, सीपी जोशी था, मैं था। कुत्ता ने बिस्कुट लिया, चला आया, तो ठीक है, हर घर में कुत्ता होता है, पूरा प्लेट।
बिस्कुट। फिर वहां से लोग उठा के बिस्कुट खाना शुरू किया और राहुल जी हंसते रहा।
पर बुरा सिर्फ आपको लगा, बाकी लोग तो पार्टी में हैं।
हाँ, मेरा ही मुझको बुरा लगा, बाकी लोगों का बारे में उसको पूछिए, लेकिन मेरा बुरा लगा। और कहानी हंड्रेड परसेंट फैक्ट है। और वो कुत्ता को बाद में मैं ट्वीट में देखा और तब मुझको मालूम पड़ा कि उनका नाम पीडी है।
आपने राहुल गांधी पर जो कहा है वो हम जरा सुन लेते हैं, उसके बाद हम आपसे आगे पूछते हैं।
भारत तो डिवाइड हो गया 1947 में। अगर भारत जोड़ो यात्रा करना है तो राहुल गांधी को ये यात्रा पाकिस्तान में करना चाहिए। भारत में यात्रा करने से क्या फायदा होगा? भारत तो जोड़ा हुआ है, खंडित क्या हुआ? पाकिस्तानी खंडित हुआ। तो इसीलिए मैं राहुल गांधी को सलाह देता हूं कि भारत जोड़ो कार्यक्रम आप पाकिस्तान में लेके जाइए।
क्या है हिंदू चेहरा अब आप बड़ा बनना चाह रहे हैं, क्या बात है? आपको भी आजकल पाकिस्तान बहुत याद आ रहा है।
इसमें नहीं नहीं, मेरा याद नहीं आ रहा है, मैं तो फैक्ट्स बता रहा हूं। आप बोल रहे हैं मैं भारत को जोड़ना चाहता हूं, क्या तमिलनाडु भारत का साथ जोड़ा नहीं हुआ है? बिहार की भारत का साथ नहीं है? कोई वहां में कुछ क्वेश्चन है क्या हम भारत में नहीं है?
आप हिंदू मुस्लिम करके देश को बांट रहे हैं, सीधा आरोप है राहुल गांधी का।
यहां में कहा नहीं, नहीं, आप हिंदू मुस्लिम यहां में कहाँ आया? यहाँ आया तमिलनाडु और इंडिया का बात, केरला और इंडिया का बात। कोई केरला में लोग बोला है कि हम इंडिया में नहीं रहने वाला हूं इसलिए हमको भारत से जुड़वाने के लिए।
लेकिन वो कह रहे हैं समाज को बांटने का काम आपने किया धर्म के आधार पर, तब वो भारत जोड़ो यात्रा के नाम पर।
आप बोलो ना समाज, आज आप बोलो ना, आप बोलो ना समाज जोड़ो कार्यक्रम में कर रहा हूं। आप तो बोल रहे हैं भारत जोड़ो कार्यक्रम कर रहे हैं, भारत तो जोड़ा हुआ है। आप अपना स्पेलिंग ठीक कीजिए तब मैं नया बात बोलूंगा। लेकिन आपने बोला मुझको भारत जोड़ना है। भारत टुकड़े कब हुआ था? 1947 में। अभी तो कोई टुकड़े तो नहीं हुआ है और आगे भी नहीं होगा। तो जब आप भारत जोड़ो कार्यक्रम लेके तमिलनाडु जाते हैं, केरला जाते हैं, वो लोगों का अपमान नहीं होता है क्या? भाई आप क्या क्यों आ रहे हैं? भारत तो जुड़ा हुआ है।
इतना अपमान क्यों करते हैं आप राहुल गांधी का? कुछ बदला है क्या? मतलब वो बिस्किट इतना नागवार आपको गुजरा है।
आपने तो खाया भी नहीं।
अध्यक्ष कौन हो?
किसका?
अध्यक्ष कौन हो कांग्रेस पार्टी का? किसमें क्षमता आप बताइए। वो तो कहते हैं अगर गांधी परिवार का नहीं हुआ तो कांग्रेस पार्टी टूट जाएगी। अध्यक्ष कौन हो कांग्रेस पार्टी का फिर?
नहीं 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 नहीं, आपको मैं बताता हूं, गांधी, गांधी परिवार नहीं होता है तो कांग्रेस टूट जाएगा, तो टूट जाना चाहिए।
किसमें क्षमता है?
अगर एक परिवार नहीं होने से इतना महात्मा गांधी और पूरा बाल गंगाधर तिलक, गोपाल कृष्ण गोखले का पार्टी टूट जाता है तो टूट जाने देना चाहिए।
कांग्रेस में अच्छे नेता हैं अभी भी आपके, आपने अभी गुलाम नबी आजाद ने छोड़ दिया तो आपने कहा बहुत अच्छे हैं,
हाँ, बहुत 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 सारे कांग्रेस में अच्छा लोग हैं।
जैसे
कौन?
नहीं, लगभग अगर if you exclude Rahul Gandhi and his coterie, बाकी तो सब लोग अच्छा है और लोग bjp में आ भी जाएगा,
अच्छा,
तो
कौन कौन है सर उन
bjp में आने वाले।
आप, आप भी।
सारे लोग आ जाएगा।
कोटरी में कौन कौन है
कोटरी में नाम क्यों मैं बताऊं वो लोग का?
बताइए ना सर।
अरे देखिए, खा-, कोटरी में जो दिखाई देता है वो कोटरी नहीं है।
घर का भेदी लंका डाहे, वही तो कर रहे हैं आप। अच्छा,
कोई एक एसपीजी का व्यक्ति होगा, कोई इसी का व्यक्ति होगा, कोई डुगडुगी बजाने वाला होगा, वो अलग-अलग लोग हैं। जो कोट-, कोटरी का जो लोग है उसका तो नाम यहाँ नहीं आते हैं ना। तो कोटरी वाला कैरेक्टर्स अलग है, जो हमको शिक्षा देने वाला लोग अलग है, जो दिखता है बाहर में, they are not part of coterie.
Sachin Pilot संभाल सकते हैं कांग्रेस पार्टी को, अध्यक्ष बन सकते हैं?
मेरा देखिए, मैं, मैं इतना ही बोल सकता हूं कि Congress and Gandhi become synonymous.
कौन?
थोड़ा एक बार टूट जाने दीजिए, फिर अपने आप उभर के आएगा नया चीज।